हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि राजस्व कर्मचारी के लॉगिन से bhu-mapi पोर्टल पर कैसे प्रतिवेदन सबमिट किया जाता है। मतलब मापी के आवेदन जितने आते हैं वो अंचल अधिकारी के पास आते हैं। अंचल अधिकारी उसका फिजिकल जांच करने के लिए, मतलब फील्ड वेरिफिकेशन के लिए कर्मचारी के पास भेजते हैं और कर्मचारी को ऑनलाइन ही प्रतिवेदन सबमिट करना होता है। तो देखेंगे कि वो कैसे करना होता है। ठीक है, चलिए हम लोग emapi पोर्टल ओपन करते हैं और वहां से हम लोग देखते हैं कि कैसे करना है। emapi पोर्टल पर जब आप जाएंगे तो ऑफिशियल लॉगिन में आपको जाना है, KC लॉगिन पर क्लिक करना है, आपको अपना जिला, अंचल और म्यूटेशन का यूजर आईडी डालना है। जिस हल्का में लॉगिन करना है उस हल्का का यूजर आईडी डालेंगे, कंफर्म नाउ पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालना है और फिर आप लॉगिन कर जाएंगे। ठीक है, लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको स्क्रीन दिखेगा। इस स्क्रीन पर आपको डैशबोर्ड में ये दिखेगा कितने एप्लीकेशन आए हैं, कितने रिपोर्टेड हैं और कितने पेंडिंग हैं। ठीक है, अगर कुल एप्लीकेशन देखना है तो आपको इनबॉक्स में जाना है, रिपोर्टेड एप्लीकेशन आपको अलग दिखेगा। ठीक है, और अगर पेंडिंग एप्लीकेशन है तो वो आपको अलग दिखेगा। पेंडिंग एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो कुल पेंडिंग एप्लीकेशन इस तरह से दिखेंगे। डैशबोर्ड पर भी आपको व्यू ऑल का ऑप्शन है, इनबॉक्स देखने का ऑप्शन। व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे तो ये भी इनबॉक्स का लिस्ट ही खुलेगा। इसमें बेसिकली आवेदक का नाम रहेगा, जैसे ये टेस्ट नेम लिखा हुआ है, और आवेदक का जो आईडी रहेगा, मतलब एप्लीकेंट नंबर, वो एप्लीकेशन का नंबर रहेगा, वो एप्लीकेशन का नंबर यहाँ रहेगा, कितना तारीख को आया हुआ है ये रहेगा। उसके बाद यहाँ पर उसका एड्रेस डिटेल वगैरह रहेगा और किस प्लॉट की मापी करनी है ये रहेगा और कितने एरिया का मापी करना है वो रहेगा। ठीक है, अगर मल्टीपल प्लॉट है तो एक साथ मल्टीपल प्लॉट दिखेंगे। जैसे ये आवेदन नंबर दो है, ये पाँच है, ये आवेदन नंबर बारह है, बारह में दो प्लॉट है, देखेंगे छह सौ सात और चौंतीस, तो ये दो बार दिख रहा है। उसी तरह से तेरह देखेंगे तो तेरह में भी दो प्लॉट है, ये और ये, और इसका इस तरह से यहाँ दिख रहा है एक सौ अठहत्तर, ये दो सौ छिहत्तर, ये दो प्लॉट इसके हैं। अगर आपको आवेदन देखना है तो व्यू पर क्लिक करना है। अगर सेम आवेदन का मल्टीपल प्लॉट है तो किसी भी व्यू पर क्लिक करेंगे आपको वही आवेदन खुलेगा। ठीक है, अगर इस पर भी क्लिक करेंगे तो बारह नंबर आवेदन खुलेगा, इस पर भी क्लिक करेंगे तो बारह नंबर खुलेगा। अगर आप इस आवेदन का जानना चाहते हैं कि आवेदन का नंबर किस तरह से पड़ा है तो अट्ठाईस जो है आपका डिस्ट्रिक्ट का कोड है, डबल जीरो फोर जो है आपका अंचल का कोड है, और चौबीस दो हज़ार चौबीस अभी है इसलिए चौबीस है, और ये लास्ट का पांच डिजिट जो है ये आवेदन का नंबर है, ये बारह नंबर आवेदन है आपके अंचल का दो हज़ार चौबीस का। ठीक है, तो हम लोग व्यू पर क्लिक करते हैं। व्यू पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको पूरा डिटेल दिखाई देगा, कौन कौन सा प्लॉट का आया हुआ है डिटेल। उसके बाद आवेदक का विवरण आएगा, उसके बाद आधार नंबर वगैरह, ईमेल आईडी वगैरह आएगा। ठीक है, उसके बाद ये सारा क्वेश्चन आया रहेगा। यहाँ पर आएगा आपको देख रहे हैं चौहद्दी का डिटेल आया हुआ है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर आया हुआ है आपको कि मापी मापी की जाने वाली भूमि के विवरण अगर अन्य व्यक्ति को देना चाहते हैं, सूचना देना चाहते हैं, उसका विवरण है, ठीक है। अगर आप अपने फील्ड इंस्पेक्शन के दौरान आपको लगता है कि किसी ये दोनों तीनों जो रैयत भरा है इसके अलावा भी किसी को सूचना देना है तो आपको ऐड मोर पर क्लिक करना है और यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर डालना है, नाम डालना है, ईमेल आईडी डालना है और एड्रेस डालना है। उसके बाद सेव करना है। जैसे ही सेव करेंगे ये वाला आपको सेव हो जाएगा, ठीक है। ईमेल आईडी आपको डालना है, कंप्लीट एड्रेस डालना है, ठीक है। सेव करेंगे तो एक तीसरा नाम आपको यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आपको अगर कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड है वो देखना है तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको डॉक्यूमेंट का डिटेल दिख जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा और आप उसको देख सकते हैं। अगर आप इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो ये प्रिंट के लिए ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए देखते हैं कि इसका आपको रिपोर्ट कैसे करना है, आवेदन कैसे देखना है ये आप देख लीजिए। अब अगर कर्मचारी एक पर्टिकुलर प्लॉट का वेरिफिकेशन कर लिए, उसका रिपोर्ट आपको भरना है तो आपको जैसे जिस प्लॉट का करना है उस प्लॉट के सामने यहाँ पर यहाँ पर ऐसे खुलेगा, यहाँ पर आपको दोनों दिखेगा। उस आवेदन में अगर मल्टीपल प्लॉट रहेंगे तो सारे प्लॉट दिखेंगे। एक प्लॉट को अगर इसका रिपोर्ट करना है, इसको सिलेक्ट करेंगे, कंफर्म पर क्लिक करना है, जैसे ही कंफर्म पर क्लिक करेंगे उसका डिटेल यहाँ दिख जाएगा। उसके बाद आपको रिपोर्ट भरना है, सारा ये रिपोर्ट हम भरे हुए हैं इसलिए सारा भरा हुआ दिख रहा है, अदरवाइज आपको भरना है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट हम अपलोड किए हैं वो डालना है, दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। उसी तरह से अगर दूसरे का करना है तो दूसरे का यहाँ पर करना है, पहला का करके और आपको करने के बाद सबमिट करना है, उसके बाद फाइनल सबमिट करना है। उसी तरह से दूसरे वाले को करना है, कंफर्म करना है और उसके बाद दूसरे वाले का पूरा डिटेल यहाँ दिखने लगेगा। उसके बाद इसको सबमिट करना है और फाइनल सबमिट करना है। जैसे ही फाइनल सबमिट करेगा ये पर्टिकुलर एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा और यहाँ से ये आपको वो आवेदन यहाँ से हट जाएगा। जैसे 12 नंबर आवेदन था, 12 नंबर आवेदन हट गया और ये कहाँ से रिपोर्टेड सेक्शन में आपको दिखने लगेगा। देखिए जैसे रिपोर्टेड सेक्शन में 12 नंबर आवेदन आपको दिखने लगा। तो आपको इसी तरह से रिपोर्ट करना है। रिपोर्ट करने के बाद जैसे ही फाइनल सबमिट करते हैं ये ऑलरेडी कर्मचारी के लॉगिन में फॉरवर्ड हो जाता है, मतलब कर्मचारी के लॉगिन से सर्किल ऑफिसर के पास ये एप्लीकेशन चला जाता है। तो रिपोर्ट करने में आपको इतना ही करना है फिलहाल में। अगर इसमें भी अगर आपको कोई अगर प्रॉब्लम होता है तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं हम लोगों को। Thank you very much.